Hello everyone, my name is Aishwarya Mishra. Welcome back to my YouTube channel Radiation Technology. तो आज का जो हमारा वीडियो है हम उसमें डिस्कस करेंगे कि डिप्लोमा इन Radiation Technology का paper basic principle of radiotherapy, radiation hazards and protection के कुछ प्रीवियस एग्जाम्स के ऐसे क्वेश्चंस जिनके बारे में आपको आंसर्स पता हैं तो उनको लिखना नहीं आता है या फिर किसी को आंसर्स नहीं पता है, तो उन क्वेश्चंस के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। दूसरी बात ये जो पेपर है BASIC PRINCIPLE OF RADIOTHERAPY, ऐसा ही पेपर BRT बैचलर के लिए भी होता है, तो ये क्वेश्चन जितने इंपॉर्टेंट DRT के लिए हैं उतने ही BRT के लिए भी हैं। So let's start. First question जो है वो है write dose limit of an occupational radiation worker and general public as recommended by ICRP। यानी ICRP के द्वारा रिकमेंडेड की हुई ऐसी डोज लिमिट्स जो कि ऑक्यूपेशनल रेडिएशन वर्कर जो कि काम कर रहा है रेडिएशन के अंदर, उसके लिए डोज लिमिट्स क्या होंगी, और जो जनरल पब्लिक है जो कि ट्रीटमेंट करवाने या डायग्नोसिस करवाने आ रही है उसके लिए डोज लिमिट क्या होगी, वो भी ICRP के अकॉर्डिंग। तो ये टेबल है, इसको आपको याद में रखनी है, ये आपके वाइवा के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये 2018 में आया हुआ है 6 मार्क्स का। तो देखिए कि अगर हम देखें टोटल बॉडी के ऊपर देखें तो ट्वेंटी मिली सीवर्ट हो, मिली सीवर्ट पर ईयर होती है रेडिएशन वर्कर के लिए और 1 मिली सीवर्ट होती है पब्लिक के लिए। इसी टाइप से सब चीज़ सब अलग अलग आई लेंस की, स्किन की, हैंड्स फीट की और प्रेग्नेंट वीमेन की भी बताई हुई है कि आई और लेंस है तो 20 मिली सीवर्ट होगी ऑक्यूपेशनल वर्कर की और पब्लिक के लिए 150 मिली सीवर्ट होगी। ये पहले आई लेंस के लिए ऑक्यूपेशनल के लिए भी 150 मिली सीवर्ट ही थी। अगर आपको कई जगह 150 दिखेगी तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि वो ICRP 2007 के अकॉर्डिंग थी, बट जो मॉडिफाइड ICRP के रूल्स हैं 2011 के अकॉर्डिंग 20 मिली सीवर्ट ही ऑक्यूपेशनल वर्कर के लिए मानी जाती है आई लेंस के लिए डोज लिमिट। तो ये टेबल आप लोगों को याद में रखनी है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं या आप इसमें नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, describe the units to measure radiation by radioactive material. ये 2017 का क्वेश्चन है, शॉर्ट नोट आया था इसके ऊपर। आपको ये ध्यान में रखना है कि ऐसे क्वेश्चंस आपके BRT में भी आए हुए हैं कि रेडियो एक्टिव मटेरियल के से जो रेडिएशन निकल रही है उसको कैसे मेजर करोगे आप। अलग यूनिट्स, हमने रेडिएशन यूनिट्स काफ़ी पढ़ी है बट बहुत बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होता कि इनको डिवाइड कैसे करें, ठीक है। तो अब जो रेडियो एक्टिव मटेरियल है उसके द्वारा जो रेडिएशन निकल रही है उसको कैसे, किस कौन सी यूनिट से आप उसको नापोगे। बहुत सारी यूनिट्स होती है, रेड, ग्रे, रेड, रैम, रोंटजन वगैरह सब। तो इसके लिए आपको पता है कि इसकी जो क्वांटिटी होगी वो होगी एक्सपोजर। क्वांटिटी तो अगर इसमें क्वांटिटी पूछी जाती तो वो तो हो जाती है एक्सपोजर, लेकिन इसके अंदर आपसे पूछी हुई है यूनिट, तो आप इसमें क्या बता दोगे, एक्सपोजर की यूनिट होती है रोंटजन। तो रोंटजन क्या होती है, एक लेगेसी यूनिट है, किसके लिए, एक्सरेज और गामा रेज के एक्सपोजर के मेजरमेंट के लिए, कि एक्सरेज और गामा रेज का कितना एक्सपोजर हो रहा है उसके मेजरमेंट के लिए अगर कोई यूनिट है तो वो होती है रोंटजन, ठीक है। ये इसका सिंबल होता है आर। ये डिफाइंड कैसे होती है कि किसी भी पर्टिकुलर वॉल्यूम में रेडिएशन से कितनी इलेक्ट्रिक चार्ज फ्री हुए हैं, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग। तो इसका मतलब होता है कुलोम पर किलोग्राम पर कि पर वॉल्यूम में या पर किलोग्राम में कितने ज़्यादा चार्जेस फ्री हुए हैं, ठीक है। तो आपको पता है रॉन्टजन होती है, बट इसके बारे में कुछ चीज़ें आपको लिखनी ज़रूरी होगी कि ये कब आई थी। 1928 में इसको एडॉप्ट किया गया था। फर्स्ट इंटरनेशनल मेजरमेंट होता है क्वांटिटी रेडिएशन, आयोनाइजिंग रेडिएशन के लिए, ठीक है। फर्स्ट इंटरनेशनल मेजरमेंट था ये। इसके अलावा इसका नाम जो है सर विलियम विलियम रोंटजन के नाम पे पड़ा है, जो कि जर्मन फिजिसिस्ट थे जिन्होंने डिस्कवर किया था एक्सरेज को भी, तो ये नाम भी उसी के ऊपर पड़ा है रोंटजन। इसके अलावा होते हैं कि डिफ़िकल्टीज होती है काफ़ी कि आ, क्यों आप यूज़ नहीं कर रहे हैं रोंटजन को ज़्यादा, क्योंकि इसमें एक तो ये तीन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के ऊपर की फोटोन एनर्जी के लिए आई सी आर यू ने इसको मना कर दिया है कि सिर्फ रोंटजन को तीन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट तक की एनर्जी के लिए ही यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा सिर्फ ये एक्सरे गामा रेज को डिफाइन कर पाता है, बाकी की जो रेडिएशन है उनको इसमें आप मेज़र नहीं कर सकते हो इस यूनिट से। तो जो अगर आपके पास ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा तो आपको रोंटजन के बारे में लिखना है और इतना लिखना है, फाइव नंबर्स के लिए ये बहुत होता है, बट आपको ये पता होना चाहिए कितना लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है describes the units to measure radiation absorb by a person. अब एक पर्सन के द्वारा जो रेडिएशन एब्जॉर्ब की जा रही है उसको आप कैसे मेज़र करोगे, ठीक है। तो उसके लिए जो यूनिट होती है, पहली बात तो उसके अगर हम क्वांटिटी देखें तो क्वांटिटी कौन सी होगी, ऐसी रेडिएशन क्वांटिटी क्या बोलेंगे अगर कोई रेडिएशन एब्जॉर्ब करी हुई है पर्सन से, तो उसको बोलते हैं एब्जॉर्ब्ड डोज, ठीक है। उसके लिए अगर हम यूनिट्स देखते हैं तो उसके लिए दो यूनिट आती है, ग्रे और रेड। तो सबसे पहले ग्रे देखें हम, तो ग्रे क्या होती है, इसका सिंबल होगा जी वाई। ये डिराइव्ड यूनिट होती है आयनाइजिंग रेडिएशन डोज के लिए और ऊपर से ये एस आई यूनिट होती है, ठीक है। ये कैसे डिफाइंड होती है कि as per per kilogram of matter में, एक मैटर के पर किलोग्राम में कितनी रेडिएशन एनर्जी एब्जॉर्ब हुई है उसको अपन कहते हैं ग्रे, ठीक है, मतलब joule per KG. It is used as unit of the radiation quantity absorb dose that measures the energy deposited by ionizing radiation in a unit mass of matter being irradiated. मतलब जहाँ पर भी रेडिएशन गई है उस मैटर के एक यूनिट मास में कितनी आयनाइजिंग रेडिएशन की एनर्जी का डिपोजिशन हुआ है उसे हम कहते हैं एब्जॉर्ब डोज, और उसकी जो यूनिट होगी वो हो जाएगी ग्रे, ठीक है। नेक्स्ट इसमें क्या लिख सकते हो, कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। It is used for measuring the delivery dose for ionizing radiation in application such as radiotherapy, food food irradiation and radiation sterilization. इन सब जगह पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा जो इसमें यूनिट आप लिख सकते हो, रेड लिख सकते हो। रेड भी एब्जॉर्ब रेडिएशन डोज की यूनिट होती है, ठीक है, बट रेड जो होती है सी जी एस यूनिट होती है, जबकि ग्रे जो होती है वो एस आई यूनिट थी। ये सी जी एस यूनिट होती है, 1953 में इसको डिफाइन किया गया था, ठीक है। इसका जो होता है hundred ergs of energy absorb by one gram of matter, जैसे उसमें था वन किलोग्राम, वन ग्राम में क्या बोलते हैं एक जूल, इसमें एक ग्राम में सौ अर्ग्स है, ठीक है। तो ये इसका रिलेशन भी आपको याद रखना है, one rad is equal to point zero one joule per K G या पॉइंट जीरो वन ग्रे, ठीक है। इसको क्या it has been replaced by the gray in SI derived units but it is still used in United State. US में इसको अभी भी यूज़ किया जाता है, वैसे इसको रिप्लेस कर दिया गया है ग्रे के द्वारा, ठीक है। तो ये होती है absorb dose radiation unit absorb by a person, ठीक है। तो उनके लिए आप कैसे मेजर करोगे, तो उसके लिए ये यूनिट्स होती है ग्रे और रेड। नेक्स्ट जो आता है हमारे क्वेश्चन, फिर आएगा describe the radiation units to measure biological risk. ये भी पाँच नंबर का क्वेश्चन था, 2017 में पूछा गया है। अब आपको बायोलॉजिकल रिस्क को मेजर करना है, तो इसके लिए अगर हम क्वांटिटी देखते हैं तो वो इफेक्टिव डोज, इक्विवेलेंट डोज, यानी जो ट्यूमर में डिपॉजिट हो रही है, ठीक है, बायोलॉजिकल रिस्क जो कर रही है उसके लिए आती है, तो उसके लिए जो यूनिट होगी वो हो जाएगी रिसीवर्ट, ठीक है। तो इस टाइप से सबसे पहले आपको रेडिएशन यूनिट्स को, ये सबसे इंपॉर्टेंट था कि रेडिएशन यूनिट्स को आपने डिवाइड कर लिया कि अगर किसी मटेरियल से निकल रही है तो उसको रॉन्टजन के द्वारा मेजर करेंगे, और अगर किसी पर्सन के द्वारा एब्जॉर्ब हो रही है तो उसे अपन ग्रे या रेड के द्वारा करेंगे, और अगर बायोलॉजिकल रिस्क को मेजर करना है तो हम सीवर्ट के द्वारा करेंगे। तो सीवर्ट का सिंबल होता है एस वी। इसके अलावा ये क्या होती है, डिराइव्ड यूनिट होती है आयनाइजिंग रेडिएशन डोज के लिए, और ये एस आई यूनिट होती है। It is measure it is a measure of the health effect of low level of ionizing radiation on the human body, कि ह्यूमन बॉडी पर आयनाइजिंग रेडिएशन का क्या इफेक्ट हो रहा है उसका मेजरमेंट करती है सीवर्ट से, ठीक है। ये डोजीमेट्री के लिए और Radiation protection के लिए दोनों के लिए यूजफुल होती है। इसका नाम पड़ा था रॉल्फ मैक्सिमिलियन सीवर्ट नाम के जो एक स्वीडिश मेडिकल फिजिसिस्ट थे उनके पे, इन जिन्होंने वर्क किया था मेजरमेंट, रेडिएशन डोज मेजरमेंट पे और बायोलॉजिकल इफेक्ट ऑफ रेडिएशन के ऊपर काफ़ी काम किया था, उसी उन्हीं के नाम के ऊपर इस यूनिट का नाम रखा गया है। ये सीवर्ट यूनिट जो है वो किसके लिए काम आती है, ऐसी कौन सी रेडिएशन डोज क्वांटिटीज है जिनके लिए जिनका मेजरमेंट ये करती है, इक्विवेलेंट डोज, इफेक्टिव डोज और कमिटेड डोज, ठीक है। एक इक्विवेलेंट और इफेक्टिव जो होती है वो तो किसको बताती है कि जो आपको आउटसाइड द बॉडी से जो एक्सटर्नल रेडिएशन का रिस्क आपको लगा है कि आउटसाइड द बॉडी यानी बाहर से कोई रेडिएशन से जो आपको रिस्क हो रहा है उसको मेजर करती है equivalent dose, effective dose. But अगर आपने इनहेल कर लिया कोई रेडियो एक्टिव मटेरियल या फिर कोई इंजेस्ट कर लिया अंदर की तरफ, अगर अंदर से आपको कोई रेडिएशन निकल रही है, अंदर से आपको फ़र्क पड़ रहा है, तो वो होती है कमिटेड डोज, ठीक है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए इक्विवेलेंट डोज और इफेक्टिव डोज और कमिटेड डोज क्या है, बट इन सबकी जो क्वांटिटी वो यूनिट होगी वो सेम होगी, वो होगी सीवर्ट, ठीक है। तो बायोलॉजिकल रिस्क के लिए जो यूनिट हो जाती है वो होती है सीवर्ट। तो अब आपको ये डिफरेंस पता लग गया है कि क्या क्या होता है। इसको हमेशा याद में रखना है कि अगर आपको बताना है कि किसी रेडियो एक्टिव मटेरियल से निकल रही है तो उसमें आएगी रॉन्टजन, एब्जॉर्ब कर ली है किसी पर्सन के द्वारा तो आ जाएगी इसके अंदर रेड और ग्रे, और या फिर अगर रेड और ग्रे, और या फिर अगर आ, कोई बायोलॉजिकल रिस्क बताना तो उसके लिए आती है सीवर्ट, ठीक है। तो ये आपको चार रेडिएशन यूनिट्स याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम जाएं तो Explain the principle of radiotherapy, describe the four R's rule in cancer treatment. ये दस मार्क्स का क्वेश्चन आया था टू थाउजेंड सेवनटीन के पेपर में। इसमें आपको मैं बता देती हूँ कि प्रिंसिपल ऑफ Radiotherapy मैंने आपको समझाया हुआ है मेरे एक वीडियो में, ठीक है, उसकी लिंक मैं आपको मेंशन कर दूँगी डिस्क्रिप्शन के अंदर, आप उसमें से उसका प्रिंसिपल ऑफ Radiotherapy पढ़ सकते हैं। काफ़ी अच्छे से मैंने उसको अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। इसके अलावा फोर आवर्स रूल जो होते हैं कैंसर ट्रीटमेंट के, ये आपको मैं बता दूं कि चार आर होते हैं, repair, repopulation, redistribution and reoxygenation, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है कि रिपेयर, फर्स्ट जो होता है रिपेयर, जब हम कोई रेडिएशन लगा, कोई भी आयनाइजिंग रेडिएशन से आपने किसी भी पार्ट को रेडिएट करा है, ठीक है, तो उससे कुछ ना कुछ लॉस हुआ है, डीएनए ट्यूमर सेल्स नष्ट हुई है, साथ में पास वाली सेल्स पे भी फ़र्क पड़ा है, तो ये कैसे काम करता है कि ये डीएनए को तोड़ देता है, ठीक है। तो जो डीएनए के रिपेयरिंग है, आसपास की रिपेयरिंग है, उन सब चीज़ों की रिपेयरिंग जो होती है तो उसका नाम हो जाएगा रिपेयर। कि रेडिएशन के कारण जो आसपास की सेल्स पे इफेक्ट हुआ है, आसपास की सेल्स का लॉस हुआ है, उनकी रिपेयरिंग होगी। फिर आएगा रीपॉपुलेशन, कि उनमें सेल डिवीज़न दोबारा होगा, ठीक है, कि सेल डिवीज़न से वो दोबारा बनने की कोशिश करेगी। फिर आता है रीडिस्ट्रीब्यूशन, रीअसॉर्टमेंट, कि किसी एक जगह ज़्यादा नुकसान हो गया और किसी एक जगह कम नुकसान हुआ है तो यहाँ की हेल्दी सेल्स यहाँ चली जाएंगी, रीडिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा। फिर आता है रीऑक्सीजनेशन, कि जब भी आयनाइजिंग रेडिएशन से री इरेडिएट किया है आपने तो कुछ सेल्स में, वो सेल्स पे कैसे इफेक्ट करेगा कि हाइपोक्सिया की कंडीशन हो सकती है, सेल्स के अंदर हाइपोक्सिया से डेथ होती है। हाइपोक्सिया का मतलब क्या होता है, ऑक्सीजन की कमी। तो इस ऑक्सीजन की कमी को पूरा करने के लिए उसको रीऑक्सीजनेशन, यानी वापस से ऑक्सीजन से उसको रिच किया जाता है, तो रीऑक्सीजनेशन हो जाता है कि ऑक्सीजन दोबारा से उसके साथ रिएक्ट कर लेंगे, सेल्स के पास में चली जाएंगी। तो इस तरीके से जो आसपास की सेल्स हैं उनको दोबारा रिकवर किया जाता है। तो इसके चार आर होते हैं, repair, repopulation, redistribution and reoxygenation, ठीक है। इसके अलावा इस क्वेश्चन का जो आगे का पार्ट है प्रिंसिपल ऑफ Radiotherapy, उसके लिए मैं आपको लिंक मेंशन कर ही दूंगी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, explain the type of interaction of photon which is most common in radiotherapy. अब देखिए इस क्वेश्चन को समझिए कि छः मार्क्स का है। आपने फोटोन के इंटरेक्शंस पढ़े होंगे चार, फोटोन चार टाइप से इंटरेक्ट करता है किसी भी मैटर से, coherent scattering, photo electric absorption, Compton scattering और पेयर प्रोडक्शन, ठीक है। बट इसमें पूछा है which is most common in radiotherapy, तो Radiotherapy के लिए जो इंपॉर्टेंट है वो सिर्फ सिर्फ है कॉम्पटन स्कैटरिंग। ये होता है इंपॉर्टेंट किसके लिए, आरटी के लिए, Radiotherapy के लिए। तो इसके अंदर आपको सिर्फ कॉम्पटन स्कैटरिंग लिखना है। तो कॉम्पटन स्कैटरिंग में आपको क्या लिखेंगे, इन कॉम्पटन स्कैटरिंग का photon interacts with the valence electron of an atom, कि क्या होगा कि ये एटम का जो होता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन से रिएक्ट करता है फोटोन और स्कैटर्ड का हो जाता है पार्शियल एनर्जी से, कि कुछ एनर्जी उसके साथ, कुछ एनर्जी के साथ में स्कैटर्ड हो गया, यानी बिखर गया, दूसरी डायरेक्शन में चला गया, और जो दूसरा एनर्जी का पार्ट है वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन में चला गया है। ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, इजेक्ट हो जाता है एटम से। देखो मैं इसको डायग्राम से समझाती हूँ कि ये आया फोटोन, इसने ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन से इंटरेक्ट किया और इस स्कैटर्ड हो गया, यानी अपनी डायरेक्शन से भटक गया, इस डायरेक्शन में चला गया। तो ये तो हो गया वही फोटोन। इसके अलावा कुछ एनर्जी तो इसने दोबारा ले गया अपने साथ, और कुछ जो एनर्जी इसका लॉस हुआ है वो एनर्जी चली गई इस इलेक्ट्रॉन के अंदर, जिसने इस इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल दिया, ठीक है। तो फोटोन आया इस डायरेक्शन में, एक कुछ एनर्जी लेकर के इधर चला गया दोबारा से, और कुछ इधर से यहाँ पर इलेक्ट्रॉन को ले गया। तो ये होती है कॉम्पटन स्कैटरिंग, यही मैंने इसके अंदर लिख रखा है, ठीक है। तो मैं आपको पढ़ के बता रही हूँ। कॉम्पटन स्कैटरिंग में photon interacts with the valence electron, valence electron से आया, gets scattered with partial energy, partial energy से स्कैटर्ड हो गया। The other part of energy is given to the valence electron, जो एनर्जी का दूसरा पार्ट है वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन को चला गया, जो कि एटम से इजेक्ट हो गया, यानी निकल चुका है। ये इलेक्ट्रॉन आगे जाकर के अपनी एनर्जी लॉस करता रहेगा, किसके द्वारा, ionization excitation of atoms in tissue. अब टिश्यू में जो बाकी के एटम्स हैं उनके अंदर ये आयनाइजेशन एक्साइटेशन करता हुआ पेशेंट डोज देता हुआ जाएगा। इसके अलावा जो स्कैटर्ड फोटोन है वो मीडियम में चला जाएगा दोबारा, वो वापस से कॉम्पटन स्कैटरिंग या फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट दिखाएगा। लेकिन आपको ये पता है कि जो कॉम्पटन स्कैटरिंग कॉम्प्ट ये जो फोटोन दोबारा निकला है, स्कैटर्ड फोटोन है, इसकी वेवलेंथ पहले के पहले जो इसका पहले का फोटोन था उससे ज़्यादा होगी। क्यों? क्योंकि एनर्जी कम हो गई है तो वेवलेंथ ज़्यादा हो जाएगी। तो आपको इतना लिखना है इस क्वेश्चन के अंदर, प्लस आप आगे डायग्राम बना के आ सकते हो। ये डायग्राम आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, इस टाइप का आप कुछ डायग्राम बनाया ना, ठीक है। नेक्स्ट जो होता है प्रोबेबिलिटी ऑफ कॉम्पटन इफेक्ट कि कैसे होता है, ठीक है। ये प्रोबेबिलिटी मतलब कॉम्पटन इफेक्ट की प्रोबेबिलिटी कहाँ कहाँ कैसे होगा। पहली बात तो डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होगा number of outer shell electron, जितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे उसकी प्रोपोर्शनल होता है। डेंसिटी, मटेरियल की डेंसिटी के प्रोपोर्शनल होता है। फोटोन एनर्जी के एनर्जी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। यानी जितनी ज़्यादा एनर्जी तो कॉम्पटन के इफेक्ट होने की संभावना उतनी ही कम हो जाती है। इसके अलावा ये एटॉमिक नंबर पर कोई भी डिपेंडेंस इसकी नहीं होती है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि प्रोपोर्शनल किसका होगा, इलेक्ट्रॉन्स के नंबर के प्लस डेंसिटी के, फिजिकल डेंसिटी के। एंट्री प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके, एनर्जी के, और एटॉमिक नंबर पे इसने कोई भी डिपेंडेंस इसकी नहीं होती है। तो आप इतना लिखे आएंगे कॉम्पटन इफेक्ट में सिक्स नंबर्स के लिए बहुत इनफ है, और more than more than six number है, ठीक है। टेन नंबर्स में भी अगर कॉम्पटन स्कैटरिंग आती है तो आप इतना लिख के आ सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन होता है हमारा, write a short note on ionization chamber. बहुत सारे लोगों को इस क्वेश्चन में डाउट था कि आयनाइजेशन चैम्बर में आप क्या लिखोगे, जैसे आपने पढ़ा है गैस फील्ड डिटेक्टर वगैरह, बट आयनाइजेशन चैम्बर में आप क्या लिखोगे, चार नंबर में टू थाउजेंड सेवनटीन में आया हुआ है। तो आप मैं बता दूं कि आयनाइजेशन चैम्बर एक ऐसी डिवाइस होती है जो क्या करती है, आयनाइजेशन मतलब गैस को, गैस के आयनाइजेशन के कारण जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनको, वो जो चार्ज निकलते हैं उनको एक्यूमुलेट कर लेती है और उनसे उनका पता लगाती है कि कितनी रेडिएशन निकल रही है। तो आपको इसमें लिखना क्या है, the term ionization chamber used exclusively to describe those detectors, ऐसे डिटेक्टर्स को डिस्क्राइब करने के लिए टर्म है which collect all the charges created by direct ionization within the gas through the application of electric field. कि गैस के द्वारा जो भी आयन गैस के गैस के अंदर आयनाइजेशन के द्वारा जो रेडी जो चार्ज निकलते हैं उनको ये कलेक्ट कर लेता है। कि कोई भी गैस है उसके अंदर जब आपने रेडिएशन लगाई, जब आप कोई रेडिएशन दे रहे हो तो इस गैस के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड को लगाने के बाद में जो चार्ज निकल रहे हैं इन चार्ज को एक्यूमुलेट, इन चार्ज को स्टोर कर लेगा कौन, आयनाइजेशन चैम्बर, और फिर बताएगा हमें रेडिएशन। ठीक है, It can only use the discrete charges created by each interaction between the incident radiation and the gas. तो इसने क्या किया है, जो गैस के बीच में डिस्क्रीट चार्ज, जो चार्ज निकले हैं सिर्फ उन्हीं को बता सकता है। इसके अलावा does not involve the gas multiplication mechanism used by other radiation instruments such as Geiger Muller counter और द प्रोपोर्शनल काउंटर। और जो सिंपल आयनाइजेशन चैम्बर है ना, उसके अंदर कोई मल्टीप्लिकेशन मैकेनिज्म भी नहीं होती, जैसे जीएम काउंटर में या फिर अदर जो मेजरमेंट डिवाइसेज होती है, जैसे प्रोपोर्शनल काउंटर होता है, जीएम काउंटर होता है, इसके अंदर मल्टीप्लिकेशन मैकेनिज्म होती है कि बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई हो जाता है गैस का, इसके अंदर वो भी नहीं होगा। तो आपको सिर्फ डिफाइन ये करना है कि जो आयनाइजेशन चैम्बर है वो एक ऐसी डिवाइस होती है जो कि चार्ज को कलेक्ट करेगा, आयनाइजेशन के द्वारा जो चार्ज इकट्ठे होंगे उनको कलेक्ट करेगा और रेडिएशन को बताएगा। इसके अलावा प्रिंसिपल क्या होगा इसका ऑपरेशन का, Ionization chamber measures the charge from the number of ion pairs created within a gas caused by incident radiation. कि गैस के अंदर रेडिएशन के द्वारा जो आयन पेयर्स बनाए गए हैं उनको कर, उनको मेजर करता है आयनाइजेशन चैम्बर। ये किसका बना होता है, ये गैस फील्ड चैम्बर का होता है जिसके अंदर दो इलेक्ट्रोड प्रेजेंट होते हैं, एनोड एंड कैथोड। ये इलेक्ट्रोड जो होते हैं पैरेलल प्लेट्स के रूप में भी हो सकते हैं और सिलेंड्रिकल अरेंजमेंट में भी लग सकते हैं। तो पैरेलल प्लेट में लगेगा तो पैरेलल प्लेट आयनाइजेशन चैम्बर होगा और सिलेंड्रिकल लगेगा तो सिलेंड्रिकल आयनाइजेशन चैम्बर होगा। ठीक है, वो और इन दोनों इलेक्ट्रोड्स के बीच में आपको लगानी होती है एक वोल्टेज। ठीक है, तो ये आपको सिंपल आपको पता चल गया कि आयनाइजेशन चैम्बर क्या होता है। गैस फील्ड का एक चैम्बर होता है जिसके अंदर दो इलेक्ट्रोड होते हैं, एनोड कैथोड, इन दोनों के बीच में बीच में आपने अप्लाई कर दिया है वोल्टेज। इसके अलावा when gas between the electrodes is ionized by incident ionizing radiation. अब आपने क्या किया, कोई भी रेडिएशन डाली इसके ऊपर तो जो बीच में जो गैस है इनके बीच में इलेक्ट्रोड्स के बीच में वो आयनाइज हो जाएगी। आयनाइज होगी तो आयन पेयर्स बनेंगे और ये आयन पेयर्स में जो पॉजिटिव और नेगेटिव होता है, आयन पेयर्स के होंगे पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज, तो वो पॉजिटिव तो चलाएगा चला जाएगा कैथोड के ऊपर, नेगेटिव चला जाएगा एनोड के ऊपर। इस तरीके से ये चार्ज जो होगा इकट्ठा हो जाएगा और ये चार्ज इकट्ठा होगा जिससे एक आयनाइजेशन करंट, ये जो चार्जेस का मूवमेंट हो रहा है इससे करंट बनेगी और इस करंट को एक इलेक्ट्रोमीटर सर्किट द्वारा मेजर कर लिया जाएगा और यही प्रोपोर्शनल होगा किसके, रेडिएशन। तो ये आयनाइजेशन करंट जो होगी वो इलेक्ट्रोमीटर सर्किट द्वारा मेजर हो जाएगी और जो ही बताएगा हमें रेडिएशन डोज। ठीक है, और आयन चैम्बर जो होते हैं एक गुड यूनिफॉर्म रिस्पॉन्स देते हैं किसी भी रेडिएशन को और ये हर टाइप की energy, wide regions of energy को ये मेजर कर सकते हैं। तो इनको गामा रेड और जो मेनली यूज़ होते हैं गामा रेडिएशन के हाई लेवल्स के लिए इसको यूज़ किया जाता है। ठीक है, अलावा इसके अलावा न्यूक्लियर पावर इंडस्ट्रीज हो गई, research lab, radio virology, radiography और इन्वायरमेंटल मॉनिटरिंग के अंदर इनको यूज़ किया जाता है। आप ये भी इसके अंदर लिख सकते हो। और एक ये डायग्राम होता है, देखिए ये गैस फील्ड चैम्बर है, ये एनोड और कैथोड, एनोड ये हो गए इलेक्ट्रोड दोनों, इनके बीच में ये लगा दिया वोल्टेज का सोर्स। जब भी कोई रेडिएशन आई तो ये इंसिडेंट रेडिएशन पार्टिकल आई, इनके बीच में आयनाइजेशन हुआ। आयनाइजेशन से ये जो ये है, ये तो होते हैं इलेक्ट्रॉन, ब्लू वाले इलेक्ट्रॉन है, ये ऑरेंज वाले हैं प्रोटॉन मतलब पॉजिटिव आयन। तो ये नेगेटिव आयन तो चले गए एनोड की तरफ, पॉजिटिव आयन चले गए कैथोड की तरफ, जिससे एक डेवलप हो गई करंट और ये करंट यहाँ पे मेजर कर ली गई, और ये प्रोपोर्शनल होती है रेडिएशन डोज के, रेडिएशन एक्सपोजर के। तो इस तरीके से आप आयनाइजेशन चैम्बर के थ्रू आप इसको निकाल सकते हो रेडिएशन कितनी लग रही है। तो इस तरीके से चार नंबर के क्वेश्चन में आपको क्या लिखना है, चार नंबर के क्वेश्चन में आपको ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ ये बताना है कि आयनाइजेशन चैम्बर क्या होता है, ये कैसे किस चीज़ का बना हुआ होता है, प्लस इसने वर्क कैसे किया है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप ये डायग्राम बना रहे हो तो मोर देन इनफ है, बाकी ये चार नंबर से ज़्यादा का ही आपको मैटर है ये, ठीक है। तो आप इसमें शॉर्ट नोट में इतना लिख सकते हो आयनाइजेशन चैम्बर के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, what are the effects of variation in KVP and MA on output X-rays. अब एक्सरे जो निकल रही है उसमें एम ए और केवीपी अगर आपने वेरिएशन लागत दी है तो उसका क्या इफेक्ट होगा। तो ये बेसिक है, वैसे तो आपको सबको पता है, लिखने के तौर पर मैं बता देती हूँ। जब भी आप केवीपी इंक्रीज कर रहे हो इसका मतलब एक्सरे ट्यूब के बीच में पोटेंशियल जो है डिफरेंस वो बढ़ रहा है, पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ रहा है तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है एक्सरेज की, और तो ये काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है तो इसके, इससे क्या है, फोटॉन्स भी बढ़ रहे हैं और एनर्जी बढ़ रही है, यानी क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों पे फर्क पड़ेगा। जब भी आप केवीपी बढ़ाते हैं तो एक्सरेज की क्वांटिटी भी बढ़ेगी और क्वालिटी भी बढ़ेगी, यानी एनर्जी भी बढ़ रही है और एक्सरेज का नंबर भी बढ़ता है। तो ये आपको एक डायग्राम के थ्रू बताया हुआ है कि लो केवीपी पे देखो आ, क्या होगा कि ज़्यादा फोटॉन्स एब्जॉर्ब होंगे और मतलब ज़्यादा एनर्जी होगी, और हाई केवीपी पे इससे लो केवीपी से ज़्यादा एनर्जी होगी, ठीक है। Photons have more energy to penetrate the part. नीचे देखो जब लो एनर्जी केवीपी बीम है, बीम है तो ये सिर्फ यहाँ तक जा रही है, सेकंड लाइन तक जा रही है, ठीक है। तो मतलब इसमें एनर्जी कम है, पेनेट्रेशन कम हो रहा है। जब आपने हाई एनर्जी केवीपी कर दी तो ये नीचे तक जा रही है रेडिएशन, यानी मोर एनर्जी यानी मोर पेनेट्रेशन। तो हाई केवीपी से क्या हुआ, एनर्जी बढ़ गई और पेनेट्रेट ज़्यादा कर पा रहा है। तो ये तो होता है केवीपी का इफेक्ट एक्सरेज के ऊपर। नेक्स्ट होता है मिली एम्पियर एमए का क्या इफेक्ट होता है। एमए को अगर आप बढ़ाओगे तो क्या होगा, एमए बढ़ाया आपने तो फिलामेंट का में से जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं उनका नंबर बढ़ा, उनका नंबर बढ़ा तो एक्सरे जो प्रोड्यूस हो रहे हैं उसका नंबर बढ़ा। तो ये जो ये ऐसा इफेक्ट है, ये फैक्टर जो है कंट्रोल करता है क्वांटिटी को। ये मेजरली किसको कंट्रोल करेगा, क्वांटिटी के, कोई एक्सरेज का नंबर कितना हो रहा है, ठीक है। तो इसमें ये देखो कि अगर लेस एम है तो इसकी संख्या कम है एक्सरेज की, मोर एम है तो एक्सरेज की संख्या ज़्यादा है। तो ये इफेक्ट होता है एक्सरेज पर केवीपी और एमएएस के वेरिएशन का। केवीपी से सिर्फ क्वांटिटी और क्वालिटी बढ़ेगी, मतलब क्वालिटी बढ़ रही है एनर्जी बढ़ रही है, एनर्जी बढ़ रही है मतलब पेनेट्रेशन बढ़ेगा। और एमए में क्या होगा, क्वांटिटी बढ़ेगी, एमए बढ़ेगा तो फिलामेंट से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे तो एक्सरेज ज़्यादा प्रोड्यूस होंगे, ठीक है। तो ये डिफरेंस होता है एमए और केवीपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, what are the criteria of choosing target material of diagnostic x-ray tube. X-ray tube में जो आप टारगेट मटेरियल यूज़ ले रहे हो, टारगेट मटेरियल मतलब एनोड, तो उसके क्या क्राइटेरिया हो सकते हैं। बेसिक क्राइटेरिया देखें तो उसका एटॉमिक नंबर है, एटॉमिक नंबर जो होता है हमेशा ज़्यादा होना चाहिए, जिससे कि उसकी एक्सरे प्रोडक्शन की जो एफिशिएंसी होगी वो भी ज़्यादा होगी। थर्मल कंडक्टिविटी ज़्यादा होनी चाहिए, क्यों? थर्मल कंडक्टिविटी का मतलब क्या होता है कि जो भी हीट निकल रही है उसका कंडक्शन वो जल्दी से कर दे, तो इसलिए थर्मल कंडक्टिविटी उसकी ज़्यादा होनी चाहिए। मेल्टिंग पॉइंट उसका ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि एक्सरे ट्यूब के अंदर बहुत ज़्यादा हीट निकलती है, हीट निकलेगी तो कोई अगर ऐसा मटेरियल है जिसका मेल्टिंग पॉइंट कम है तो वो बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगा। टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होगा तो बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगा, जबकि आपको ऐसा नहीं चाहिए। मेल्टिंग पॉइंट इसका हाई होना चाहिए कि वो उतनी ज़्यादा हाई टेम्परेचर को विदस्टैंड कर सके, सह सके उसको। तो ये जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती है टारगेट मटेरियल की, ठीक है, चार नंबर में मोर देन इनफ है। नेक्स्ट होता है question, what do you understand by H V T, write factors on H V T, on which H V T depends. कि एच वी टी क्या होती है और एच वी टी ऐसे फैक्टर्स लिखो जिस पे एच वी टी डिपेंड कर रही है। सबसे पहले बता दूं एच वी टी का फुल नेम होगा हाफ वैल्यू थिकनेस, या फिर इसको बोलते हैं half value layer. H V T और एच वी एल ये दोनों एक ही चीज़ है और अगर आपके एग्जाम में आती है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। एच वी टी और एच वी एल एक ही है। एच वी टी को अपन हाफ वैल्यू थिकनेस बोलते हैं, एच वी एल को हाफ वैल्यू लेयर बोलते हैं, बट दोनों का मीन जो होगा एक ही होगा। ये क्या होती है, कोई भी मटेरियल उसकी एक ऐसी स्पेसिफिक थिकनेस जिसमें अगर कोई भी रेडिएशन जाएगी तो उसकी इंटेंसिटी पहले से आधी हो जाएगी, तो उसे कहते हैं एच वी टी हाफ। मतलब मान लीजिए ये मटेरियल है, इसकी वो थिकनेस, इतनी थिकनेस जिस पे रेडिएशन ये गई और इस ये रेडिएशन जब इसमें गई है तो इसकी जो एनर्जी है ई है और यहाँ इंटेंसिटी है आई है, ठीक है, सॉरी इसकी इंटेंसिटी इस वक्त आई है और जब ये इससे पास होएगी तो इसकी जो इंटेंसिटी वो हो जाएगी आई बाई टू, यानी ऐसी थिकनेस जिसमें से निकलने के बाद इंसिडेंट रेडिएशन की जो इंटेंसिटी है वो हाफ हो जाएगी, ठीक है, उसे कहते हैं अपन एच वी टी या फिर हाफ वैल्यू थिकनेस या half value layer. It is an indirect measure of photon energy और the hardness of beam. A lower H V L indicates low photon energy. जितनी ज़्यादा कम एच वी एल होगी उससे क्या मिलेगा कि उतनी ज़्यादा लो फोटोन एनर्जी होती है, ठीक है। इसके अलावा इसको मेजर करते हैं मिलीमीटर्स ऑफ एल्यूमिनियम के इसके थ्रू, ठीक है, मिलीमीटर्स ऑफ एल्यूमिनियम। कोई भी अगर एच वी एल होगी तो जैसे two millimetre of aluminium, aluminium के पर्सपेक्टिव से इसको आप मेजर करोगे। जैसे कि अपन प्रेशर को करते हैं एम एम ऑफ एच जी से, उस वैसे ही एच वी टी को करोगे एम एम ऑफ एल्यूमिनियम से, ठीक है। After filtration by one H V L the subsequent H V L will be higher as the filtered photons of higher energy. कि क्या होता है कि पहली एच वी एल मान लो, पहली एच वी एल जितनी है उससे बाद में जितनी भी एच वी एल आएगी सेकंड थर्ड वो उससे ज़्यादा उससे ज़्यादा ही आएगी। क्यों? क्योंकि पहली थिकनेस में तो पहली थिकनेस जैसे पाँच एम एम है, पाँच एम एम में भी उसने आई बाई टू कर दी है, ठीक है, लेकिन उसमें बाद में उसको ज़्यादा थिकनेस चाहिए होगी और उसकी इंटेंसिटी को कम करने के लिए, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया एच वी टी क्या होती है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, लीनियर एटेन्यूएशन कोएफिशिएंट पे डिपेंड करेगा, म्यू पे। लीनियर एटेन्यूएशन कोएफिशिएंट क्या होता है कि एक ऐसा एटेन्यूएशन क्या होता है कि कितना उसने एब्जॉर्ब कर लिया, तो उसके लिए एक मात्रक होता है लीनियर एटेन्यूएशन कोएफिशिएंट, जिसे म्यू से बताते हैं। तो इसकी जो इसको आप कैसे निकालते हो, H V L is equal to point six nine three upon mu, इस फार्मूला से आप इसको हाफ लेयर को निकाल सकते हो। इसके अलावा ऐसे फैक्टर जो कि एच वी टी को अफेक्ट करते हैं, रेडिएशन एनर्जी की क्या, रेडिएशन की क्या एनर्जी है उस पर डिपेंड करेगा, डेंसिटी क्या है मटेरियल की, मटेरियल की डेंसिटी पे डिपेंड करेगा, एटॉमिक नंबर पे डिपेंड करेगा और उसमें इलेक्ट्रॉन्स पर ग्राम पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होती है जिस पे ये डिपेंड करती है एच वी टी। यहाँ से आपको पता चल गया ये फैक्टर्स होते हैं जिस पे ये अफेक्ट करती है एचवीटी। तो ये कंप्लीट होता है एचवीटी का क्वेश्चन। अब आपको पता है यहाँ तक आपको जो भी डाउट है, मैंने उन क्वेश्चंस को निकाला जिनमें बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट आया था कि हमें ये समझ में नहीं आ रहा है इसमें क्या लिखें कितना लिखें। तो I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, आपको पता लगा होगा कैसे लिखने हैं। इसके अलावा भी अगर आपके पास ऐसे कोई क्वेश्चन है जिनका आपको आंसर नहीं आ रहा है, आप मुझे बता सकते हैं comment section में कमेंट करके, या फिर मेरे इंस्टाग्राम पे, INSTAGRAM CHANNEL जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी, उसमें डीएम डायरेक्ट मैसेज करके आप मुझे बता सकते हैं। और अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर, पर्टिकुलर टॉपिक के नोट्स चाहिए तो आप मेरे TELEGRAM CHANNEL पे ज्वाइन हो सकते हैं, जिसकी मैं लिंक आपको शेयर कर दूँगी डिस्क्रिप्शन के अंदर। इसके अलावा एक और न्यूज़ है, जैसा कि मैंने आपको मेरे प्रीवियस वीडियोज़ में भी बताया था कि कोई भी किसी भी राजस्थान में किसी भी टाइप के कंपटीशन एग्जाम के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको साइंस के लिए एक चैनल है SCIENCE FOR ALL WITH DILIP SINGH SHEKHAWAT, इसके ऊपर आप जा कर के सर्च कर सकते हैं, आपको इस पर हर टाइप के साइंस के टॉपिक्स मिलेंगे। इसके अलावा डीएमएलटी या बीएमएलटी लैब टेक्नीशियन के कोर्सेज के लिए भी दो चैनल्स हैं हमारे यहाँ पे, जो कि है PARAMEDICAL STUDY POINT और BE A LAB SCIENTIST। यहाँ पे आपको अच्छे से अच्छे हिस्टोपैथोलॉजी, क्लिनिकल पैथोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी के आपको वीडियोस प्रोवाइडेड होंगे। अगर आप नहीं हैं और आपके कोई कलीग या कोई आपके साथ क्लासमेट है या कोई भी आपके नोन है, फ्रेंड है, वो कर रहे हैं, तो आप उनको ये बार इन चैनल्स के बारे में बता सकते हैं। इनका लिंक भी मैं मेरे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी, ठीक है। और आपको कोई भी डाउट हो तो आप कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी हो तो आप comment section में कमेंट करके बता सकते हैं। So thanks for watching and connect, stay connected.